नमस्कार सभी को, current affairs 2023 very important question है, अच्छे से पढ़ना। तो प्रश्न है, वर्ष 2022-23 में देश के कार्यबल में कुल महिलाओं की भागीदारी कितने प्रतिशत रही? ऑप्शन का आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्ष 2022-23 में देश के कार्यबल में महिलाओं की कुल भागीदारी सैंतीस परसेंट यानी थर्टी सेवन परसेंट रही। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में यूनेस्को द्वारा कोझिकोड को भारत का प्रथम साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है। कोझिकोड भारत के किस राज्य का एक प्रमुख शहर है? ऑप्शन का आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोझिकोड केरल राज्य का एक महत्वपूर्ण शहर है, जिसको हाल ही में यूनेस्को द्वारा साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है। तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि साहित्य का शहर बनाने की घोषणा किस शहर को की गई है। तो ये कोझिकोड को, जो कि केरल में है। और आपको बता दें, मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत का शहर कहा जाता है। आप इसको भी नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में एक अध्ययन के अनुसार भारत के किस राज्य में कैंसर घटना दर सर्वाधिक है, या फिर भारत में कैंसर घटना के केस सर्वाधिक किस राज्य में देखने को मिले हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत के मिजोरम राज्य में, जो कि भारत का एक पूर्वी राज्य है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस खिलाड़ी को रिकॉर्ड आठवां बैलन डी और पुरस्कार मिला है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, लियोन मेसी को। और आपको बता दें कि लियोन मेसी का संबंध फुटबॉल से है। आपके लिए क्वेश्चन है कि लियोन मेसी किस देश के खिलाड़ी हैं? जिनको आंसर पता है वो बता सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश की अदालत ने जासूसी का आरोप लगाकर आठ पूर्व भारतीय नौसैनिकों को मौत की सज़ा सुना दी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कतर देश ने। और आपको बता दें कि इन आठ लोगों पर इजराइल के लिए जासूसी का आरोप लगाकर गिरफ्तार कर लिया गया है और इन्हें अगस्त 2022 को गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट है, एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन का आंसर दीजिए। वेरी इजी क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, महेंद्र सिंह धोनी को, जो कि एक क्रिकेटर हैं। और आपको बता दें कि एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई और इसका मुख्यालय मुंबई में है। और ये प्रश्न कई बार एग्जाम में देखने को मिला है कि एसबीआई की स्थापना कब हुई, तो ये 1 जुलाई 1955 को हुई। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर दीजिए।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, विश्व शाकाहारी दिवस 1 नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, एशियन शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने 50 मीटर राइफल्स 3 पोजीशन स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। नाम याद रखिए, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर और शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का उद्घाटन किया है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, कर्नाटक में, और यह कर्नाटक के बेंगलुरु में शुरू किया है। नेक्स्ट है, किस देश ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारतीय नागरिकों को वीज़ा मुक्त प्रवेश की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, थाईलैंड ने, जो कि 10 नवंबर से 10 मई तक ओपन है। और आपको बता दें कि आपके जितने भी फरवरी, मार्च, अप्रैल में पेपर होने हैं उन सभी में आपके पिछले 8 महीनों के current affairs पूछे जाते हैं। तो आपको जून से फरवरी, मार्च तक के सारे current affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप नोट्स और वीडियो के लिए हमें फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन, नोट्स के नोटिफिकेशन आप लोगों तक लगातार ज़रूर पहुंचते रहें। धन्यवाद। पढ़ते रहिए, अच्छी तैयारी कीजिए। किसी नोट्स पीडीएफ फाइल की आवश्यकता है तो बता दीजिए, हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पर या व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड करा देंगे। धन्यवाद।